और लॉजिक भी ठीक है कि हाँ, स्पेक्ट्रल लाइन इसलिए मिलते हैं क्योंकि वो एनर्जी खुद की नहीं देता है, एब्जॉर्ब करता है, हायर एनर्जी स्टेट में जाता है, वहाँ टेन की पावर माइनस एट सेकेंड तक रहता है और वहाँ से वापस आते वक्त आपको एनर्जी देता है। Hello everyone, welcome to another lecture of chemistry. आज हम केमिस्ट्री में अपने Atomic Structure वाले लेक्चर को आगे प्रोसीड करेंगे। ये Atomic Structure का लेक्चर नंबर नाइन है। इससे पहले इस चैप्टर के आठ लेक्चर्स आ चुके हैं। अगर अभी तक आपने उन लेक्चर्स को विजिट नहीं किया है तो उनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। उन्हें विजिट करें, एटम के सारे कंसेप्ट्स क्लियर करें और एटम को फील कर कर आप इस लेक्चर नंबर नाइन पर आएँ। इस लेक्चर नंबर नाइन में हम लोग को क्या आज देखना है या क्या हम स्टडी करेंगे, तो limitation of Bohr's atomic model हम लोग स्टडी करने वाले हैं। जस्ट पीछे वाले लेक्चर में यानी कि लेक्चर नंबर एट में हम लोगों ने बोहर का मॉडल स्टडी किया था। ये जानने की कोशिश की थी कि बोहर का atomic model एटम्स को डिफाइन करने के लिए कितना इम्पोर्टेंट साबित हुआ था। देखिए, यही एक पहला मॉडल था जिसने एटम की स्टेबिलिटी को एक अच्छे ढंग में एक्सप्लेन करने की क्या की थी, कोशिश की थी। और आप देख सकते हैं, या पिछला लेक्चर अगर आपने देखा होगा तो काफ़ी हद तक आप कह सकते हैं कि ये मॉडल स्टेबिलिटी को अच्छी तरीके से एक्सप्लेन भी कर पाता है। रदरफोर्ड के मॉडल्स को, ये रदरफोर्ड के मॉडल के लिमिटेशंस को दूर करते हुए बोहर के मॉडल ने कई सारी यूनिक पॉइंट्स या कई सारे अच्छे पॉइंट्स को लोगों के सामने रखा था। इसके बावजूद इस मॉडल में कई सारी ऐसी दिक्कतें थीं जिसकी वजह से हमें आगे चलकर नए मॉडल्स के बारे में सोचना पड़ा। तो वो कौन सी दिक्कतें थीं जो बोहर के atomic model को वीक बनाते थे या इस मॉडल को ख़राब साबित करते हैं, तो हम उन पॉइंट्स को भी ज़रा देख लें। हमने इसके अच्छे पॉइंट्स तो देखे हैं, लेकिन कुछ ख़राब पॉइंट्स पर भी ध्यान देना ज़रूरी है ताकि हम ये समझ पाएँ कि हमें इस मॉडल के अलावा भी आगे एडवांस मॉडल्स की ज़रूरत क्यों पड़ी है। तो हम इसके लिमिटेशंस को शुरू करते हैं। बोहर के atomic model का सबसे पहला लिमिटेशन है, it is only applicable, it is only applicable for hydrogen, hydrogen like atoms. तो ये सिर्फ हाइड्रोजन या हाइड्रोजन लाइक एटम्स के लिए एप्लीकेबल होता है, मतलब ये हाइड्रोजन पर अप्लाई होगा, या अगर हीलियम लेते हैं तो प्लस वन पर अप्लाई होगा, लिथियम लेते हैं तो प्लस टू पर अप्लाई होगा, बेरियम, बेरिलियम लेते हैं तो प्लस थ्री पर अप्लाई होगा, बोरॉन प्लस फोर पर अप्लाई होगा। इसी तरीके से आप आगे बढ़ते जाएंगे। देखिए, मेन पॉइंट ये है आपके बोहर के atomic model का, कि बोहर का atomic model सबसे पहली बात तो बहुत छोटे साइज के एटम्स पर एप्लीकेबल होता था। बड़े एटॉमिक साइज वाले एटम्स बोहर के रूल्स पर या बोहर के रूल के अकॉर्डिंग आंसर्स बहुत क्लियर नहीं देते थे। स्पेक्ट्रल लाइंस के जो वैल्यू आते थे वो क्लियरिफाइड नहीं रहते थे, यानी कि वो किस रीजन में बिलोंग करते हैं इसका सही सही पता नहीं लग पाता था। और दूसरी बात, ये सिर्फ मोनो इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम के लिए ही लागू हो पाता था। मोनो इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम मतलब जिस एटम में सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन हो। अब देखिए हाइड्रोजन के पास अगर आप हाइड्रोजन को देखें यहाँ पर, तो हाइड्रोजन एक प्रोटॉन होता है और उसके पास एक इलेक्ट्रॉन होता है। बोहर का मॉडल आप इस पर अप्लाई कर सकते हैं। फिर उसके बाद अगर आप देखें, ये एक इलेक्ट्रॉन है नेगेटिव वाला। आप अगर हीलियम को देखें तो हीलियम का पहले हम नॉर्मल स्ट्रक्चर बना लेते हैं। दो प्रोटॉन होते हैं, दो न्यूट्रॉन होते हैं न्यूक्लियस में और बाहर होते हैं दो इलेक्ट्रॉन। लेकिन अगर आप Bohr model पढ़ना चाहते हैं तो आपको एक इलेक्ट्रॉन भगाना पड़ेगा, क्योंकि ये सिर्फ mono atomic sorry mono electronic atoms पर ही क्या होता है, एप्लीकेबल होता है। इसका मतलब ये है कि आप एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से क्या कर दीजिए, हटा दीजिए। अब एक इलेक्ट्रॉन बचेगा और इसके ऊपर आप कैसा चार्ज लगा दीजिए, पॉजिटिव, क्योंकि जितने इलेक्ट्रॉन का एटम डोनेशन करता है उस पर उतना ही क्या आता है, पॉजिटिव चार्ज आता है। खैर यहाँ पर माइनस चार्ज आ चुका है, सॉरी प्लस चार्ज आ चुका है और इसके पास एक माइनस वाला इलेक्ट्रॉन बचा हुआ है। अब आप इस पर बोहर का मॉडल पढ़ सकते हैं। ऐसे ही लिथियम के पास तीन इलेक्ट्रॉन होते हैं तो कितने इलेक्ट्रॉन आपको डोनेट करने पड़ेंगे, दो, इसीलिए यहाँ पर प्लस टू चार्ज है। बेरिलियम का एटॉमिक नंबर फोर होता है, उसके पास चार इलेक्ट्रॉन्स होते हैं तो आपको कितने डोनेट करवाने पड़ेंगे, तीन। और बोरॉन में से जब आप चार निकालेंगे तब उसके पास एक इलेक्ट्रॉन बचेगा, क्योंकि टोटल उसके पास होते हैं पाँच। तो इस तरीके से ये काफ़ी ही मेहनत का काम हो जाएगा। मेहनत का मतलब क्या है, देखिए आपको ऐसा लग रहा होगा कि यार सिंप्लीफाइड वर्जन तो है, क्या दिक्कत की बात है, हमें हाइड्रोजन पर पढ़ना है, हम हाइड्रोजन पर पढ़ लेंगे, हीलियम पर पढ़ना रहेगा तो एक इलेक्ट्रॉन हम लोग एमिट करा दिया करेंगे और बोहर का मॉडल पढ़ लिया करेंगे। तो ये लिमिटेशन वाली बात कैसे हो गई, इसमें क्या दिक्कत है ना। देखिए लिमिटेशन है, इसका एक रीज़न ये है, दो इसके रीज़न है। पहले तो समझिए, किसी भी एटम में से इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालना इतना ईजी जॉब नहीं है जितना आप अपने मन में सोच रहे होंगे, क्योंकि किसी भी एटम से इलेक्ट्रॉन को बाहर एमिट कराने के लिए एटम एनर्जी की डिमांड करता है। कहने का मतलब क्या है, जैसे ये चौक अगर एटम हो और मुझे इससे एक इलेक्ट्रॉन बाहर निकालना हो तो मुझे बदले में इस एटम को एनर्जी देनी पड़ेगी। कहने का मतलब कि जब तक एनर्जी पाएगा नहीं तब तक इलेक्ट्रॉन एमिट करेगा नहीं। और कई के एटम्स के लिए इस एनर्जी की रिक्वायरमेंट बहुत ह्यूज अमाउंट में होती है, तो मतलब हर एटम में से इलेक्ट्रॉन को निकालना एक टफ जॉब हो जाता है। एक तो ये बड़ी दिक्कत है। दूसरी बात कि एटम में से इलेक्ट्रॉन निकलने के बाद उसके कई सारे प्रॉपर्टीज़ में चेंजमेंट आता है।
मतलब मान लीजिए कि आज आप एच ई प्लस को तो पढ़ लिए, हीलियम में से एक इलेक्ट्रॉन निकाल कर एच ई प्लस पर आपने मॉडल पढ़ लिया, लेकिन इन रियलिटी जो ओरिजिनल हीलियम का एटम है वो कौन से प्रॉपर्टी शो करता है वो आप कभी नहीं जान पाएंगे। तो देखिए दिक्कत की बात है ना कि आप उसके एक दूसरे शक्ल को पढ़ लें और उसके ओरिजिनल शक्ल को जाने ही ना। भाई आप एक ऐसा सिस्टम समझिए जैसे एक सर्कस में जोकर काम करता है तो अपने चेहरे पर मेकअप लगा कर रखता है। अगर वो ज़िंदगी भर मेकअप लगा कर ही आपके सामने आता रहे तो क्या आप उसको बिना मेकअप के कभी बाज़ार में मिल जाए या कहीं मिल जाए तो आप पहचान पाएंगे? थोड़ा मुश्किल होगा। हाँ, आप पहचान तो सकते हैं, हुलिया लगभग अगर मिलता उलता रहा, लेकिन फिर भी कठिन होगा। लेकिन हाँ, अगर दो चार बार आप मुलाकात किए रहेंगे बिना मेकअप के भी, दो चार दस बार आप वैसे भी देखे रहेंगे तो उनको पहचानना आसान होगा। तो आप एच ई प्लस को उसी जोकर की तरह मान सकते हैं जो इस वक्त मेकअप, मेकअप के स्टेट में है। तो आप अभी तो उसको देख ले रहे हैं, समझ ले रहे हैं, लेकिन जो ओरिजिनल उसकी शक्ल है एच ई वाला जिसके पास दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, क्या आप उसकी प्रॉपर्टीज़ जान पाएंगे? तो जवाब है नहीं। उसकी प्रॉपर्टीज़ पढ़ने के लिए हमें उस पर दूसरा कोई मॉडल ले आना पड़ेगा जो सभी इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम्स के लिए अप्लाई होता हो। मतलब उसके ऊपर ये बाउंडेशन ना हो कि आपको सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन रखना है, आपको दो इलेक्ट्रॉन रखना है, ऐसा कोई लिमिटेशन उस पर ना हो। हमें कोई एक ऐसा फ्री मॉडल चाहिए जो हर इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम के लिए अप्लाई होता हो, चाहे उसमें एक इलेक्ट्रॉन हो, चाहे पचास हो, चाहे पाँच सौ हो, है ना, ठीक, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। तो ये बात आपको समझ कर रखनी है। अच्छा, पाँच सौ इलेक्ट्रॉन होते नहीं हैं, नहीं आप कंसेप्ट बना लें अपने मन में। तो एक बात यहाँ पर समझिए कि पहला पॉइंट तो आपको क्लियर रखना है कि ये सिर्फ हाइड्रोजन और हाइड्रोजन लाइक एटम्स पर ही क्या होता है, अप्लाई हो पाता है। तो ये इसका पहला लिमिटेशन हो गया। इसके बाद हम दूसरे लिमिटेशन पर ध्यान दे लें, ठीक। सेकेंड लिमिटेशन है it does not obey, do not obey, does not के बजाय हम do not use कर लेते हैं, do not obey Heisenberg's, Heisenberg's uncertainty principle. It do not obey Heisenberg's uncertainty principle. इसका मतलब क्या है? पहली बात देखिए, हाइजेनबर्ग की अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल क्या होती है वो हम मॉडर्न Atomic Structure में पढ़ेंगे। अभी हम Atomic Structure तो पढ़ रहे हैं, लेकिन ये क्लासिकल पार्ट है, है ना। Atomic Structure के दो चैप्टर्स हैं, पहला आपका है क्लासिकल और दूसरा है आपका मॉडर्न। तो अभी हम क्लासिकल में हैं। मॉडर्न Atomic Structure में जब हम पहुंचेंगे तो हम स्ट्रक्चर को स्टडी करेंगे या इस रूल को हम लोग स्टडी करेंगे, लेकिन फिर भी आप थोड़ा इसको समझने और सुनने की कोशिश करिए। हाइजेनबर्ग का कहना ये था कि अगर कोई बहुत छोटा सा पार्टिकल है और वो बहुत तेज़ी से मूव कर रहा है, हाईली एक्सेलरेटेड है, ध्यान दिए आप, बहुत छोटी सी चीज़ और हाईली एक्सेलरेटेड, तो आप कभी भी उसके पोजीशन और उसके स्पीड या वेलोसिटी कह लीजिए, दोनों का कैलकुलेशन एक साथ परफेक्टली नहीं कर पाएंगे। मतलब एक छोटी सी चीज़ अगर आपके आंखों के सामने से बहुत तेज़ी से दौड़ कर जा रही है, तो अगर आप उसका पोजीशन सही बता ले गए तो उसकी वेलोसिटी को बताने में आपसे गलती हो जाएगी, और अगर आप उसकी वेलोसिटी सही बता ले गए तो उसके पोजीशन को बताने में आपसे क्या हो जाएगी, गलती हो जाएगी। ठीक, इसे कहते हैं Heisenberg uncertainty principle. For example, जैसे एक चींटी अगर चल रही हो, ठीक, चींटी तो खैर इलेक्ट्रॉन से बहुत बड़ी चीज़ है, लेकिन फिर भी एग्जाम्पल के फॉर्म पे हम समझ सकते हैं, चींटी अगर ज़मीन पर चल रही हो, क्योंकि वो तेज़ चलती है, आपने अगर काली वाली चींटी को देखा हो तो बहुत तेज़ी से यहाँ वहाँ भागती है ना, तो जब इतना तेज़ चलती है और क्योंकि बहुत छोटी भी है, तो एक साथ उसके वेलोसिटी या पोजीशन को डिटेक्ट कर पाना थोड़ा मुश्किल काम होता है कि अब कहाँ है वो, किस स्पीड से जा रही है ना, और इलेक्ट्रॉन तो उससे बहुत छोटी सी चीज़ है, तो उसके स्पीड का और पोजीशन का एक साथ एग्जैक्ट और परफेक्ट कैलकुलेशन कर पाना थोड़ा क्या होगा, मुश्किल जॉब होगा। लेकिन बोहर का मॉडल ऐसा कहता है कि आप इलेक्ट्रॉन की पोजीशन एज वेल एज उसके मोमेंटम यानी कि स्पीड को एक साथ ईजिली और करेक्ट फॉर्म पर क्या कर सकते हैं, कैलकुलेट कर सकते हैं। बोहर ने ये कहा था, उनके, उन्होंने फार्मूले देकर रखे हैं रेडियस को फाइंड आउट करने को, करने का, वेलोसिटी को फाइंड आउट करने का, यानी कि आप एक साथ दोनों चीज़ों को, दोनों वैल्यूज़ को, यानी कि इलेक्ट्रॉन के पोजीशन को साथ ही साथ उसके स्पीड को ईजिली एक साथ सही सही कैलकुलेट कर सकते हैं, बोहर का मॉडल ये कहता है। लेकिन हाइजेनबर्ग की अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल इस बात को नहीं मानती है, और हाइजेनबर्ग की अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल बाकी अलग-अलग जगहों पर इसको सही तरीके से प्रूव भी किया गया है, यानी कि ये थ्योरी सही मानी जाती है। तो अगर हाइजेनबर्ग की अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल सही है तो पक्की बात है बोहर इस चीज़ को एक्सप्लेन करने में क्या हो चुके हैं, फेल हो चुके हैं। वो हाइजेनबर्ग के अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग गलत साबित हो चुके हैं, क्योंकि उनका मॉडल कहता है कि आप इलेक्ट्रॉन की पोजीशन और वेलोसिटी दोनों का एग्जैक्ट परफेक्ट कैलकुलेशन कर सकते हैं, जबकि हाइजेनबर्ग का कहना है कि किसी भी छोटे पार्टिकल जो हाईली एक्सेलरेटेड हो, बहुत छोटी सी चीज़ अगर बहुत हाई स्पीड में चल रही हो, तो उसके पोजीशन और वेलोसिटी का एक साथ परफेक्ट कैलकुलेशन कभी भी नहीं किया जा सकता है, इट इज़ इम्पॉसिबल। तो पक्की बात है, आप बोहर का मॉडल अगर पढ़ रहे हैं तो हाइजेनबर्ग की अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल को फॉलो करते हुए नहीं पाएंगे। बोहर का मॉडल हाइजेनबर्ग साहब के बात को बिल्कुल भी फॉलो नहीं करता है, ये बात ध्यान रखिएगा। ये इनका दूसरा लिमिटेशन है। थर्ड पॉइंट पर हम आ जाते हैं। तीसरा लिमिटेशन आपके बोहर का मॉडल का क्या है, तो it does not, it do not explain Stark effect.
ये स्टार्क इफेक्ट को एक्सप्लेन नहीं कर पाता। ये स्टार्क इफेक्ट क्या चीज़ है तो उसको समझने की कोशिश करिएगा। जैसे मान लीजिए आप स्पेक्ट्रल लाइंस देखते हैं, स्पेक्ट्रल लाइन का मतलब होता है, पिछले लेक्चर में आपने अगर मॉडल को स्टडी किया हो तो उसमें हाइड्रोजन का स्पेक्ट्रम क्या होता है ये आपको मैंने एनिमेशन के थ्रू भी समझाने की कोशिश की थी। तो हाइड्रोजन के स्पेक्ट्रम में स्पेक्ट्रल लाइन एक दूसरे से दूर दूर होते हैं और अगर इन स्पेक्ट्रल लाइंस के दोनों तरफ हम इलेक्ट्रिक फील्ड लगा दें, इलेक्ट्रिक फील्ड मतलब होता है एक तरफ बैटरी का कनेक्शन प्लस से कर दें और एक तरफ माइनस से, तो ऐसा करते ही ये जो लाइन होते हैं, ये जो एक सिंगल लाइन दिख रही है, ये बहुत छोटे-छोटे लाइंस में डिवाइड हो जाते हैं। मतलब कहने का मतलब क्या है, आप थोड़ा इसको इमेजिन करने की कोशिश करिए कि ये लाइन जो वाइट वाली आपको एक सिंगल दिख रही है, ये ब्रेक होकर ऐसे छः सात आठ लाइन में टूट जाए। मतलब मैं ऐसे दिखाने जा रहा हूँ, देखिए ये यहाँ जैसे ही आप प्लस और माइनस लगाए, इलेक्ट्रिक फील्ड जैसे ही आया, इलेक्ट्रिक फील्ड कहाँ से कहाँ होता है, प्लस टू माइनस, जैसे ही इलेक्ट्रिक फील्ड ऑन हुआ, स्विच आपने ऑन किया, यहाँ प्लस आया यहाँ माइनस आया, ये सारे लाइन ब्रेक कर कर छः सात लाइनों में टूट जाएंगे। मतलब ये वाला वाइट लाइन गायब और उसकी जगह पर यहाँ छः सात छोटे छोटे और लाइंस आ जाएंगे, ये वाला भी गायब और उसकी जगह पर छः सात छोटे छोटे लाइंस आ जाएंगे, ठीक है ना। इस इफेक्ट को क्या कहा जाता है, स्टार्क इफेक्ट कहा जाता है, क्योंकि इसको ढूंढने वाले साइंटिस्ट जो थे वो स्टार्क साहब थे और स्टार्क साहब के रिस्पेक्ट में ही इस इफेक्ट का नाम क्या रख दिया गया, स्टार्क इफेक्ट। बोर से पूछा गया कि ऐसा क्यों होता है, भाई उन्होंने हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम एक्सप्लेन किया था, उन्होंने बताया था कि हाइड्रोजन का स्पेक्ट्रम कंटिन्यूअस नहीं हो सकता है, वो डिसकंटिन्यूअस होता है। तो उनसे फिर पूछा गया कि भैया आपने बताया डिसकंटिन्यूअस, चलो हमें दिखता भी है, प्रैक्टिकली भी प्रूफ होता है, आपके मॉडल से भी ये बात साबित होती है, यानी कि अगर आप लैब में हाइड्रोजन का स्पेक्ट्रम एक्सपेरिमेंटली बनाए तो भी डिसकंटिन्यूअस आता है, और बोहर के मॉडल के अकॉर्डिंग देखें तब भी डिसकंटिन्यूअस आता है, यानी कि इस मामले में बोहर सही थे। लेकिन जब इसी मॉडल को, ये सॉरी इसी स्पेक्ट्रम लाइन को इलेक्ट्रिक फील्ड में रखा गया तो बहुत छोटे-छोटे पार्ट्स में क्या हो गया, डिवाइड हो गया। और जब बहुत छोटे-छोटे पार्ट्स में डिवाइड हो गया तो उनसे पूछा गया, स्टार्क साहब का ये इफेक्ट था, स्टार्क साहब ने पहली बार इसको प्रैक्टिकली प्रूफ किया था। तो स्टार्क साहब के इस इफेक्ट के बाद बोहर के मॉडल से कहा गया कि इसको भी एक्सप्लेन करिए, तो उनका मॉडल इस इफेक्ट को एक्सप्लेन करने में फेल था। वो ये बात नहीं समझा पा रहा था कि इलेक्ट्रिक फील्ड के प्रेजेंस में ये स्पेक्ट्रल लाइंस क्यों छोटे-छोटे लाइंस में डिवाइड हो जा रहा है। तो ये उनके मॉडल का क्या है, तीसरा लिमिटेशन है, ठीक है ना। तीसरे लिमिटेशन के बाद हम अगले लिमिटेशन पर बढ़ जाते हैं। It do not explain.
Zeeman's effect. ये जीमन इफेक्ट को भी एक्सप्लेन नहीं कर पाता है। जीमन इफेक्ट भी एक सेम सिस्टम था। स्पेक्ट्रल लाइंस को उन्होंने लिया और अब की बार जीमन साहब ने इलेक्ट्रिक फील्ड की जगह क्या लिया, मैग्नेटिक फील्ड। उन्होंने क्या किया कि एक तरफ नॉर्थ पोल वाला मैग्नेट ले लिया और एक तरफ साउथ पोल वाला, और मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन होती है नॉर्थ टू साउथ। इसकी प्रेजेंस में ये वाली लाइन फिर से बहुत छोटे-छोटे टुकड़ों में टूट गई, यानी कि छोटे-छोटे फॉर्म्स में ऐसे ब्रेक कर गई। ये सिंगल लाइन बहुत सारे छोटे-छोटे लाइंस में क्या हो गया, ब्रेकआउट हो गया। और जब ये ब्रेकआउट हो गया तो बोहर से इसका भी रीज़न पूछा गया कि भैया बताइए, जीमन साहब ने जो ये कर कर दिखाया है आपके स्पेक्ट्रल लाइंस के साथ, इसका मेन रीज़न क्या है। तो उनका मॉडल इस इफेक्ट को भी एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा था। मतलब आप जब किसी भी स्पेक्ट्रल लाइंस के टर्मिनल्स पर मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई करते हैं तो वो स्पेक्ट्रल लाइंस छोटे-छोटे लाइंस में ब्रेक कर जाता है, और जब छोटे-छोटे लाइंस में ब्रेक कर जाता है तो इस इफेक्ट को जीमन साहब ने ढूंढा था, इसलिए इसको जीमन इफेक्ट कहते हैं। और बोहर का मॉडल इस चीज़ को एक्सप्लेन नहीं कर पाता कि क्यों ये स्पेक्ट्रल लाइंस इतने छोटे-छोटे पार्ट्स में डिवाइड हो गए हैं या इतने छोटे-छोटे टुकड़ों में क्या हो गए हैं, टूट गए हैं। इसे हम जीमन इफेक्ट कहते हैं। और बोहर का मॉडल इस इफेक्ट को भी एक्सप्लेन, एक्सप्लेन करने में क्या रहा, फेल रहा। ये इनके मॉडल का क्या है, अगला लिमिटेशन है। इसके बाद हम अगले लिमिटेशन की तरफ बढ़ जाते हैं। It do not, it do not give proper explanation, it do not give proper explanation for emission of energy by electrons in, in shell. अब ये क्या है, देखिए अगर आपको याद हो तो बोहर साहब ने कहा था कि जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो न्यूक्लियस के आउटसाइड रहते हैं और न्यूक्लियस के आउटसाइड वो हर ऑर्बिट में नहीं घूमते हैं, कुछ स्पेशल टाइप के ऑर्बिट होते हैं उसी में चक्कर काटते हैं। इन स्पेशल टाइप के ऑर्बिट्स को उन्होंने शेल कहा था और उसमें वो घूम सकता है या नहीं घूम सकता ये चेक करने के लिए उन्होंने कहा था कि उस इलेक्ट्रॉन के एंगुलर मोमेंटम को एच बाई टू पाई से डिवाइड कर दो, अगर कंप्लीट इंटीग्रल मिल गया तो घूम सकता है और फ्रैक्शन मिला मतलब 0.5, 0.2 तो नहीं घूम सकता है। तो <clears throat> और उसके बाद उन्होंने कहा कि अगर उस स्पेशल टाइप के सेल में इलेक्ट्रॉन रहता है तो वो कभी भी वहाँ पर एनर्जी का एमिशन नहीं करेगा। आप पिछले लेक्चर्स को देखिए तो आपको ये पॉइंट ज़्यादा क्लियर होंगे।
कहने का मतलब ये है कि अगर इलेक्ट्रॉन जैसे न्यूक्लियस है उसके अगल बगल क्या है, शेल्स हैं, और यहाँ तो बहुत सारे ऑर्बिट रहते हैं। पिछले लेक्चर में हमने देखा था कि यहाँ बहुत सारे लोग रहते हैं, लेकिन इलेक्ट्रॉन उन सभी लोगों में ना रहकर कुछ स्पेशल घर रहते हैं उन्हीं में रहता है, जहाँ एन की वैल्यू कंप्लीट इंटीग्रल आए, वन आए, टू आए, थ्री आए, है ना। तो उन्होंने कहा कि जब इन स्पेशल सेल्स में इलेक्ट्रॉन रहता है तो वो कभी भी एनर्जी का एमिशन नहीं करता है। वो एनर्जी का एमिशन तभी करता है जब वो कहीं से एनर्जी एब्जॉर्ब करे, एब्जॉर्ब कर कर वो हाई एनर्जी लेवल में जाता है जहाँ तक पहुँचने लायक उसको एनर्जी मिली हो। स्पेशल टाइप की एनर्जी लेकर हायर एनर्जी लेवल में जाएगा, वहाँ टेन की पावर माइनस एट सेकेंड तक रुकेगा और उसके बाद अपने घर वापस आते हुए एनर्जी का क्या कर देगा, एमिशन कर देगा। लेकिन बोहर की ये एक्सप्लेनेशन तो एकदम परफेक्ट है, अच्छी है, हमें एटॉमिक स्टेबिलिटी इससे समझ में भी आ जाती है और लॉजिक भी ठीक है कि हाँ स्पेक्ट्रल लाइन इसलिए मिलते हैं क्योंकि वो एनर्जी खुद की नहीं देता है, एब्जॉर्ब करता है, हायर एनर्जी स्टेट में जाता है, वहाँ टेन की पावर माइनस एट सेकेंड तक रहता है और वहाँ से वापस आते वक्त आपको एनर्जी देता है। लेकिन फिर भी ये बात अभी भी अधूरी है। हम ये सवाल ज़रूर बोहर से उठा सकते हैं कि आपने ऐसा क्यों माना कि ये इलेक्ट्रॉन जब शेल में रहता है तो अपनी एनर्जी का लॉस क्यों नहीं करता है। उन्होंने तो बस कह दिया कि आप मान लीजिए कि जब इलेक्ट्रॉन शेल्स में रहेंगे तो अपने एनर्जी का लॉस नहीं करेंगे। जिस सेल में रहेंगे उस सेल में अगर उसके पास 2000 जूल की एनर्जी है तो उस 2000 जूल की एनर्जी को वेस्ट नहीं करने वाले हैं। वो एनर्जी तभी आपको वेस्ट करते हुए नजर आएंगे जब उनको कहीं से मिलेगा। उनको मान लीजिए 500 जूल की एनर्जी मिली तो वो 2500 जूल अपने अंदर बनाएंगे, हायर एनर्जी स्टेट में जाएंगे और जब वहाँ से अपने घर वापस आने लगेंगे तो 500 एमिट कर देंगे। तो इनफैक्ट उनका टू हंड्रेड, टू थाउजेंड तो अभी भी सेफ है। खर्चा क्या हुआ है जो उन्होंने 500 जूल को क्या किया था, एब्जॉर्ब। तो अब मुद्दा ये है कि ये बात तो चलो ठीक है, ये हमें एटम की स्टेबिलिटी भी समझा देता है, हाइड्रोजन का स्पेक्ट्रम भी समझा देता है, सब कुछ एक्सप्लेन कर देता है, लेकिन सवाल तो यही है, अभी भी हमारे मन में एक क्वेश्चन तो अभी भी अराइज होना चाहिए कि क्यों शेल में रहते हुए इलेक्ट्रॉन आखिर क्यों अपने एनर्जी को लॉस नहीं करता है। ऐसा क्या कंडीशन है, इलेक्ट्रॉन को ऐसा क्या सिखाया गया है कि वो एनर्जी का एमिशन नहीं कर पा रहा है। इस फैक्ट को बोहर साहब क्लियर नहीं कर पाए, बस उन्होंने इस पॉइंट को क्या कर लिया था, एज्यूम कर लिया था, और एज्यूम करने पर एक्सप्लेनेशन परफेक्ट बैठ गया, इसीलिए बोहर ने उसको यूज़ कर लिया। तो ये भी एक अच्छा खासा लिमिटेशन इनके रूल का कि ये प्रॉपरली एक्सप्लेन नहीं कर पाते हैं या प्रॉपरली इसका रीज़न नहीं दे पाते हैं कि क्यों एनर्जी का एमिशन इलेक्ट्रॉन अपने शेल में नहीं करता है, वो तभी करता है जब कहीं से वो एनर्जी पाता है। अपना वाला भी इलेक्ट्रॉन तो या अपना वाला एनर्जी भी तो खर्चा कर सकता था, क्यों नहीं करता है? इसका प्रॉपर रीज़न बोहर के पास नहीं था। तो ये लिमिटेशन थे बोहर के मॉडल के, जो आपको याद रखने हैं, जो आपको पढ़ना है। आज के इस लेक्चर में हम लोग इतना ही रखेंगे। कल से हम बोहर के रूल्स को यूज़ करते हुए हाइड्रोजन एटम के लिए या हाइड्रोजन लाइक एटम्स के लिए हम लोग एनर्जी, रेडियस और वेलोसिटी के फार्मूलों को डिराइव करने की कोशिश करेंगे और उस पर न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे। तो आज इस लेक्चर में आप इतना रखिएगा। बाकी ऐसे ही एजुकेशनल वीडियोस को या ऐसे ही आप साइंस रिलेटेड वीडियोस को देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इसे अपने दोस्तों के साथ या फैमिली मेम्बर्स जो भी आपके हैं जिनको ट्वेल्थ क्लास के या एलेवेंथ क्लास के लेक्चर्स की ज़रूरत है, JEE मेंस से रिलेटेड या आपको नीट से रिलेटेड कोई भी क्यूरी है, तो उन तक ये वीडियो ज़रूर पहुंचाएं, शेयर करें और इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें। बाकी इस चैनल पर आपको एजुकेशनल रिलेटेड वीडियोस लगातार मिलते रहेंगे। तो बाकी का अगले लेक्चर में रखेंगे, आज के लिए इतना ही।